नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर, उसके बाद बात करेंगे TATA GROUP के एक शेयर के बारे में और बहुत ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आपको बताएंगे। दो शेयर का कंपैरिजन भी आपके सामने रखेंगे और बताएंगे कि ये स्टॉक इतना महंगा क्यों है। और एक और चीज़ जो सबसे बड़ी बात है कि ये स्टॉक 2020 में 3 गुना हो चुका है। 2020 में जो लो बनाया था वहाँ से और अभी तक का अगर आप सिनेरियो देखोगे क्लोज टू 300% का रिटर्न आपको ये स्टॉक दे चुका है। और है किस ग्रुप का? TATA GROUP का। प्रोडक्ट किस कैटेगरी का है? एफएमसीजी का। अब आप सब नाम जान गए होंगे, हम नाम थोड़ी देर में आपको बता रहे हैं। उससे पहले हम कंपैरिजन करेंगे और उससे भी पहले आपसे चाहेंगे कि आप वीडियो लाइक कर लीजिए और हम लोग फटाफट आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहली चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये जो TATA GROUP की कंपनी है ये है टीसीएस। हम इसको लाल बत्ती जला लेते हैं, ये है टीसीएस, ठीक है। और ये जो कंपनी है वो एफएमसीजी कंपनी है TATA GROUP की। अब मैं आपको हिंट भी दे दे रहा हूँ, टाटा नमक बनाती है कंपनी, आगे चल के हम नाम भी बता रहे हैं। अभी इसका टीसीएस का प्राइस तीन हज़ार तैंतीस रुपये है, आज इनका रिजल्ट आ रहा है और इस कंपनी का प्राइस है छः सौ एक रुपये। हाई लो अगर आप देखोगे और यहाँ से जब आप कंपेयर करोगे क्लोज टू 300% का रिटर्न मिला ना आपको, यहाँ से आप देख लीजिए 300% का रिटर्न मिला। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हाई लोज आप देखना चाहें यहाँ से देख सकते हैं, टीसीएस दुगनी के आसपास हुई है और ये TATA GROUP की कंपनी 3 गुना हो चुकी है। टीसीएस को सब दिग्गज बोलते हैं, सबसे बेहतरीन कंपनी बोलते हैं। TATA GROUP की है भी वो, लेकिन वो सिर्फ दुगनी हुई और ये कंपनी 3 गुनी हो गई। सेक्टर ऐसा है ना, कमाल का है। अब जो सेक्टर नमक बनाता है आप समझ पा रहे होंगे, एफएमसीजी सेक्टर, ये कितना कमाल का है इंडिया में, कितनी ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है आप सोच भी नहीं सकते। अब स्टॉक की बुक वैल्यू की बात करेंगे, महंगा कितना है वो बाद में। एक सौ उन्नीस रुपये इस कंपनी के शेयर की बुक वैल्यू है और टीसीएस की बुक वैल्यू ढाई सौ रुपये है। यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि ये स्टॉक अपनी बुक वैल्यू से बहुत ऊपर नहीं ट्रेड कर रहा है, क्योंकि जहां पर ये लगभग लगभग 12 गुना ऊपर ट्रेड कर रहा है ये स्टॉक, ये सिर्फ और सिर्फ 6 गुना ऊपर, मतलब दुगना सस्ता है बुक वैल्यू के हिसाब से। और डिविडेंड यील्ड टीसीएस देता है, ये थोड़ा कम देता है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी की अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा पछड़ रहा है और इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा आगे कि ये कंपनी किस तरीके से फोकस कर रही है। फेस वैल्यू दोनों कंपनियों की एक रुपये है। अगर आप टीसीएस के रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करेंगे, ये बहुत ही कमाल का है और टीसीएस जैसी दिग्गज कंपनी से ऐसी एक्सपेक्टेशन हम सबको होती है। अब मैं स्टॉक का नाम आपके सामने रख रहा हूँ, अगर आप सर्च करोगे इस स्टॉक का नाम, इस स्टॉक का नाम है टाटा ग्लोबल बेवरेजेस, ठीक है। अब बेवरेजेस की स्पेलिंग जिसको आती है वो हमसे हमको बता दे, क्योंकि शायद हमको नहीं आती है। अगर यही होगी तो अच्छी बात है, बाकी I am not sure. चलिए, अब ये एग्जैक्टली नाम है नहीं, पहले ये नाम था जब हमने अपने पोर्टफोलियो में इस स्टॉक को ऐड किया था। अब जो लोग एकदम ध्यान से वीडियो देखते हैं उनके लिए एक हिंट मिल गया कि ये हमारे पोर्टफोलियो का स्टॉक था, पर अभी इसमें मैं प्रॉफिट बुक कर चुका हूँ। टोटल मैं प्रॉफिट कभी बुक नहीं करता, पोर्टफोलियो में है, ये आपके लिए डिस्क्लेमर। दूसरी चीज़, जब भी स्टॉक नीचे सस्ता मिलेगा, आप अगर चैनल से जुड़े रहेंगे हम आपको इन्फॉर्म जरूर करेंगे हम कहाँ पर इसमें एडिशन कर रहे हैं।
अभी इसका नाम बदल दिया गया है, इसका नाम कर दिया गया है टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स, ठीक है। अब ये बनाते क्या क्या है, आपने टाटा टी का नाम सुना होगा, ठीक है, और टाटा नमक कौन नहीं खाता, अब टाटा नमक वाली कंपनी आपको मिल रही है। अब एग्जैक्टली जिस चीज़ की मैं बात करने आया हूँ यहाँ पर वो बात करूँगा, ये स्टॉक इतना महंगा क्यों है, ठीक है। अगर आप देखेंगे एफएमसीजी कंपनियों में शायद टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स ही वो कंपनी है जो बहुत महंगी है, मतलब बयासी का पी एफएमसीजी कंपनी बहुत बहुत बड़ी वैल्यू होती है इस चीज़ की। अन्य कंपनियां भी हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन इसकी जो बयासी की पी है उसको मैं टीसीएस के छत्तीस के पी से कंपेयर करूंगा और बताऊंगा कि क्यों इसमें ज़्यादा डेंट पड़ा हुआ है इनकी पीई में, ठीक है। हम टीसीएस का रिजल्ट नहीं देखेंगे, लेकिन इनका जो पिछला रिजल्ट आया था उसको थोड़ा सा देखने की कोशिश करेंगे और फिर आपको चार्ट भी दिखाएंगे, समझाएंगे। रिजल्ट में हम आ गए हैं, बहुत ध्यान से चीज़ों को समझिएगा। हम सितंबर 2020 से कंपेयर करेंगे सितंबर 2019 को और फिर आपको एग्जैक्टली डेटा समझ में आ जाएगा। अगर आप रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की बात करेंगे, ग्रोथ है, ठीक है। अदर इनकम पे ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहिए, लेकिन एग्जैक्टली सेम है। टोटल इनकम की अगर आ, आप बात करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़र्क है और 300 प्लस करोड़ का फ़र्क है, तो ये एक पॉजिटिव नंबर है किसी भी कंपनी के लिए जो, जो जिसकी साइज इतनी बड़ी हो। अब अगर हम टोटल खर्चे की बात करते हैं और यहाँ से आप कंपेयर करोगे तो यहाँ से यहाँ पे खर्चा इनका लगभग लगभग 300 प्लस करोड़ के आसपास बढ़ा हुआ है, 300 करोड़ के आसपास बढ़ा हुआ है, 300 प्लस नहीं, 300 से थोड़ा बहुत ऊपर नीचे। अभी हम एग्जैक्टली डेटा पर आते हैं, अर्निंग्स पर आते हैं। नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, हम एबिटा की बात नहीं कर रहे हैं, हम नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात कर रहे हैं। यहाँ से 170 करोड़, 155 करोड़, यानी कि प्रॉफिट में सिर्फ और सिर्फ 15 करोड़ का फ़ायदा आया, इसलिए क्योंकि जो इनके खर्चे थे वो इस क्वार्टर में, जो पिछला क्वार्टर गया, अभी दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट आएगा वो किस तरीके का होगा, उससे हमें काफ़ी मतलब होता है ना कि रास्ता दिखाई देगा इस कंपनी में हमको करना क्या है। पी में भी सुधार आता हुआ वहाँ पर दिख सकता है। खैर यहाँ से अगर आप देखेंगे कंपनी ने हमको ग्रोथ दिखाई है, बीच में जो जून क्वार्टर था वहाँ पर भी बेहतरीन परफॉर्मेंस दी थी कंपनी ने। अगर आप सालाना देखना चाहते हो ईयर टू डेट एंडेड, मतलब यहाँ पर आप देख लीजिए कौन से ईयर में ये ऐसी परफॉर्मेंस दी है, ये सब भी आप देख सकते हो। और जो सबसे मेन फोकस आपको रखना है कि पिछले फाइनेंशियल ईयर में इन्होंने 523 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया था। अब इस प्रॉफिट से अगर आप इस कंपनी के प्राइस को कंपेयर करोगे तो वो प्राइस बहुत तगड़ा है, क्योंकि आप जाकर टीसीएस का ऐसे ही प्रॉफिट निकालिए, उनके प्राइस से कंपेयर कीजिए। और यही मैं आपको कंपेरिजन बताता हूँ, सिखाता हूँ, जहाँ से आप चीज़ों को एग्जैक्टली कैलकुलेट कर सकते हो। अगर आप देखेंगे इनका प्रॉफिट जो है वो उतनी बड़ी एक्सपेक्टेशन जैसी हम लगा कर बैठते हैं TATA GROUP की कंपनियों से या कोई भी कंपनी हो, अगर हमको पसंद है तो हम सोचते हैं कि उसका जो पी हो वो हमारे मतलब होता है ना कि हमारी रेंज में हो, जिससे कि हम उस, उस स्टॉक को कम से कम बाई कर सकें। हम चार्ट पर चलेंगे, उससे पहले मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि ये जो बयासी की पी है वो केवल इसलिए है क्योंकि इसका इस, इस कंपनी का स्टॉक जो है वो तगड़े से भागा है और अर्निंग उतनी तगड़े से नहीं भागी है। अगर आप देखेंगे सिर्फ 15 करोड़ की अर्निंग बढ़ी है, जो कि एक ऐसा नंबर नहीं है हम खुश हो जाएं इस चीज़ से। लेकिन अगर आप टीसीएस की बात करेंगे, ये अपने पी को लगभग लगभग मेंटेन करते हैं, अन्य फैक्टर्स अन्य रेशियोज भी इनके बहुत तगड़े हैं, तो इस कंपनी की तो कोई बात ही नहीं करनी है, लाजवाब कंपनी है। लेकिन उससे भी महंगी कंपनी जो अभी हमको मिल रही है टाटा ग्लोबल बेवरेजेस, इसकी हम अब चार्ट पर चलकर चर्चा करेंगे। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए। तो भाई चार्ट पर आपको देखना है क्या कि ये कंपनी आपको गजब की परफॉर्मेंस दे रही है या नहीं। अब यहाँ से यहाँ अगर आप कंपैरिजन पे आएंगे तो आपको ये कंपनी तीन गुना का रिटर्न दे चुकी है। क्या ये रिटर्न कमा लेना आसान था? जी हाँ। कब कब आसान था? जब ये कंपनी आपको यहाँ पर मिल रही थी। निफ्टी में कोई मेजर फॉल आया था? नहीं। यहाँ क्यों आया? आपको चेक करना था, ये स्टॉक आपको सस्ता मिल रहा था। ठीक, अभी जब निफ्टी भाग रही थी, आप यहाँ का रेट जाकर निफ्टी का चेक कीजिएगा और इस कंपनी का भी चेक कीजिएगा, आप, आपको काफ़ी क्लैरिटी मिलेगी कि हमको यहाँ पर बाई करना था या नहीं। और अच्छे स्टॉक्स को हमेशा आपको डिप में खरीदने की रणनीति अपनानी चाहिए। अब सोचिए प्रॉफिट उस कंपनी का उतना ही रहे और प्राइस जो है वो थ्री एक्स बढ़ जाए, यानी कि हमारा जो पी है वो भी थ्री एक्स हो जाएगा। ऑफकोर्स सी बात है, हो जाएगा। तो ध्यान इसी बात का आपको रखना है कि अभी भले इस स्टॉक का पी हमें महंगा लग रहा हो, लेकिन आने वाले क्वार्टर्स में अगर अर्निंग्स में सुधार आता है, बढ़िया अर्निंग्स ये कंपनी हमारे सामने रखती है, तो फिर पी अपने आप सुधरेगा, कोई दिक्कत है नहीं। लॉन्ग टर्म चार्ट आपको दिखाना चाहेंगे, कमाल का चार्ट है, आपके लिए एक और INVESTMENT आइडिया मिल गया। जिन लोगों को ये स्टॉक लेना हो बिल्कुल लॉन्ग टर्म के लिए, ग्रोथ स्टोरी इंटैक्ट है, बहुत ही बेहतरीन स्टॉक है। लेकिन आपको ध्यान सिर्फ इसी बात का रखना है कि कोई भी स्टॉक ऐसा मत खरीद लो कि आप कहो नहीं नहीं अच्छा स्टॉक है तो हम होल्ड करेंगे। होल्ड करना कोई चारा नहीं होता है। होल्ड आपको सिर्फ तभी करना है जब आप जो रेट चाहते थे वही रेट आपको मिला। जैसे कि अगर मैंने इस स्टॉक को साढ़े पाँच सौ के आसपास प्रॉफिट बुक किया है, ठीक है, अब अगर वापस ये मुझे साढ़े पाँच सौ मिलता है, मैं वहाँ खरीदूंगा क्या? नहीं खरीदूंगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पर मुझे ये स्टॉक ऐसा लग रहा था अब महंगा हो चुका है, मुझे निकल जाना चाहिए, मुझे यहाँ से ये सस्ता मिल सकता है। सस्ता भी मिला, लेकिन जितना मैं चाह रहा था उतना सस्ता नहीं मिला, क्योंकि मुझे चाहिए था वापस साढ़े तीन सौ का रेट और ये हमको चार सौ भी नहीं दिखाया। आप देख सकते हैं चार सौ बीस ने रेट नहीं दिखाया। अगर ये हमको साढ़े तीन सौ पे मिलता तो एक बार के लिए हम कंसीडर कर सकते। अब ये बातें आपको हवा हवाई लगती होंगी, लेकिन एक चीज़ आप सोचा कीजिए, इस बाज़ार में पाँच हज़ार से ज़्यादा स्टॉक्स हैं और उनमें से अगर आप ढूंढ ढूंढ के काम करने लगोगे तो हो सकता है कि आपको दस में से आठ स्टॉक्स आप जो चाहो वो ना दें, लेकिन दो तो देंगे और जो देंगे वो कमाल का प्रॉफिट देंगे, इतना समझ लीजिएगा। और एक चीज़ ये भी याद रखिएगा, बाजार आपको सिर्फ उतना देती है जितना आप डिजर्व करते हो, वो कभी नहीं देगी जो आप चाहते हो। आप चाहिए कुछ भी, आप राजा बनना आए, आप राजा बनने आए हो यहाँ पर, आपको कुछ और बना के भेज देगी अगर आप सीखना नहीं चाहते तो। तो आपको मैंने एक कमाल का स्टॉक बताया, इतना महंगा है उसका कारण भी बताया। और एक और चीज़ मैं आपको बताऊंगा जाते जाते कि एफ सेगमेंट में ढूंढिएगा इससे महंगा स्टॉक और कौन सा है। और अगर आप इसकी कंप-, मतलब इस कंपनी का कंपैरिजन, एक हमारी जो सबसे चहेती कंपनी है वो भी पोर्टफोलियो में पड़ी है, उसको बेचने का मौका नहीं मिल रहा है, मतलब वो भागती नहीं, आईटीसी की बात कर रहा हूँ, उससे कंपेयर करेंगे मतलब क्या बताएं, वहाँ से 6-7 गुना पी मल्टीपल पे, मतलब उस कंपनी, वो भी उसी सेक्टर की कंपनी है, ये भी उसी सेक्टर की कंपनी है, और दोनों के पी में दुगना नहीं, 3 गुना नहीं, 4 गुना नहीं, 5 गुना नहीं, 6 गुना, 7 गुना का अंतर है प्राइस टू अर्निंग रेशियो में। ये कमाल का है कि आईटीसी इतना पैसा कमा कर भी अपने प्राइस को नहीं बढ़ा पा रही है और टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स इतना कम कमा कर भी अपने प्राइस को इतने ऊपर ला रही है। यहाँ पर किस चीज़ का फ़र्क पड़ता है अब आप समझ जाइएगा। जो लोग आईटीसी पे वीडियो मांगते हैं वो यहाँ पर एक चीज़ समझ गए होंगे कि हमें फ़र्क नहीं पड़ता कंपनी कितना कमा रही है, हमें फ़र्क इस बात से पड़ता है कंपनी आने वाले समय में कितना कमाएगी। बाजार हमेशा इस चीज़ को सम्मान देती है और TATA GROUP की ये जो कंपनी है टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स, लोग यहाँ पर बेहतरीन परफॉर्मेंस की एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं और बेहतरीन चलने वाली कंपनी है, चलेगी भी आगे। जैसे ही आपको, आप अपना रेट डिसाइड कीजिए, आप अपना पी डिसाइड कीजिए, किस रेट पे, कितने सस्ते रेट पर आप खरीदना चाहोगे। अगर वहाँ मिलता है लीजिए, नहीं तो हम तो आपके साथ रोज़ ढेर, ढेर सारे स्टॉक सेलेक्ट करते रहते हैं, सेलेक्ट करते रहते हैं, उसको आपको बताते रहते हैं। आपकी मर्जी कौन सा स्टॉक आपको चूज करना है कौन सा नहीं। अपनी रिसर्च आपको ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि वो आप नहीं करोगे तो आप मतलब कॉपी कैट बन के रह जाओगे और फिर पैसा तो दूर की बात, पैसा हो सकता है कि कुछ बार आप कमा लो या आप कमाते रहो, लेकिन वो कॉन्फिडेंस आपको नहीं आएगा अपनी अर्निंग पे, समझ रहे हैं ना। तो यही समझदारी आपको दिखानी है। ऐसी एजुकेशनल वीडियोज़ को कम लोग पसंद करते हैं, तो आपसे उम्मीद सिर्फ इतनी है कि अगर आप ये देखो तो अपने आसपास हो रहे अत्याचार को रोकिए। कैसे? जो भी लोग फालतू स्टॉक्स में फंसते हैं उनको अच्छे अच्छी क्वालिटी के स्टॉक्स बताइए, उसमें कब खरीदना चाहिए। ढेर सारी वीडियोज़ हैं how to select best stock for investing, वहाँ से आप स्टॉक अच्छा सेलेक्ट कर सकते हो। दूसरी चीज़, खरीदना कब चाहिए उसकी भी वीडियो है, सस्ता स्टॉक क्या होता है वो भी मैंने वीडियो बनाई है, सब देखिए, आगे बढ़िए, समझदारी को आगे लेकर चलिए। और अगर आप LONG TERM INVESTOR बनना चाहते हो तो इससे बेटर अपॉर्चुनिटी आपके पास कुछ नहीं है। लर्निंग के अलावा आप कुछ नहीं कर सकते हो। लर्निंग तो हर जगह ज़रूरी है। स्विंग ट्रेडर बनना चाहते हो, इंट्राडे या फिर इन्वेस्टर बनना चाहते हो। हाँ, अब इन्वेस्टर में ऐसी लर्निंग नहीं चाहिए कि आपको कि बहुत कुछ सीखना पड़ेगा, कुछ नहीं, आप सिर्फ 2-3 चीज़ें समझ लीजिए, कंपनी कितना कमा रही है, कितना कमा सकती है, सस्ती है या महंगी है, बस, और कुछ ज़्यादा समझना नहीं है। उसकी ब्रांड वैल्यू आप खुद जानते होंगे, तभी आप लेने आए हो। रिजल्ट भी मैंने आपके साथ एक्सप्लेन किया, प्राइस महंगा क्यों है इस कंपनी का वो भी आपके साथ एक्सप्लेन किया। चार्ट पर मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि मेरे पास यहाँ पर बहुत छोटी पोजीशन है टाटा, टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स में, और वो पोजीशन इसलिए क्योंकि मैं अपनी पूरी प्रॉफिट को बुक नहीं करता हूँ, जिससे कि मुझे अपनी गलती और जो मतलब जहाँ पर मैंने बुक किया वहाँ पर मैंने अच्छा किया या बुरा किया ये मुझे पता चलता रहे, इसलिए मैं हमेशा ये कोशिश करता हूँ कुछ क्वांटिटी हमारे पास बची रहे, तो वही स्मॉल क्वांटिटी बची है यहाँ पर।
आपको अगर लेना हो मैं यही कहूँगा एक गिरावट का इंतजार कीजिएगा, तभी ये स्टॉक खरीदने लायक है। यहाँ पर बहुत महंगा है, महंगी चीज़ें अपने आप महंगी होती रहती हैं, तो आपको ये बात भी इग्नोर नहीं करनी है। अगर आप स्विंग ट्रेड करना चाहते हो तो ये स्टॉक नहीं है, थोड़ा सा इलिक्विड टाइप का होता है, तो आपको यहाँ पर सावधानी बरतने की ज़रूरत है। आपको ध्यान ये रखना है वॉल्यूम कहाँ पर बढ़ रहा है, वहाँ पर आपको अपनी क्वांटिटी ऐड करनी चाहिए या डिक्रीज करनी चाहिए, वो प्रीवियस डेटा से पता चलता है। ये सब चीज़ें देखकर जब आप आगे बढ़ोगे तो आप एक अच्छे इन्वेस्टर बन जाओगे। अभी आपसे एक सवाल मैं पूछ रहा हूँ, आपको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है आईटीसी का पी कितना है। आप ये चीज़ चेक कर सकते हो कहाँ पर, एनएसई इंडिया की वेबसाइट पर चेक कर सकते हो, ठीक है, या आप खुद से भी कैलकुलेट कर सकते हो। उनका रिजल्ट खोलिए, मैंने वीडियो भी बनाई हुई है पी के ऊपर, उसको आप देख लीजिए कैसे how to select best stock for investing, वहाँ से देख लीजिए और कैलकुलेट करके हमको ज़रा बताइएगा कि क्या आईटीसी में ऐसी कोई मेजर दिक्कत है जो उसके प्राइस को इतना कम बाजार करके रखी हुई है, हमको ये ज़रूर बताइएगा। नहीं तो आईटीसी जहां अभी ट्रेड कर रही है ना, वहां से तीन चार गुना ऊपर ट्रेड करती अगर सेम अपॉर्चुनिटी लोगों को दिख रही होती जो टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स में लोगों को दिख रही है इस बाजार में। आई होप आपको ढेर सारी चीज़ें सीखने को मिली होंगी। मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में, तब तक के लिए हंसते खेलते रहिए यार। और TATA GROUP के इस शेयर पे या टीसीएस पे या टाटा एलेक्सी पे या ढेर सारे और स्टॉक्स हैं, उस पर आप जब भी हाथ आजमाएँ तो रिसर्च ज़रूर कर लें, या कोई भी कंपनी का कोई भी स्टॉक हो, क्योंकि विदाउट रिसर्च यू आर मतलब बच्चे हो, और बच्चे इस बाज़ार में या तो तुक्के से पैसा कमा पाते हैं या फिर अपनी मासूमियत से। तो आप मासूम तो हो नहीं, मुझे इतना पता है, बच्चे तो हो लेकिन मासूम हो नहीं। तुक्का लगाने आए हो, तुक्का लगाओगे तो फंसोगे। अगर आपके पास मासूमियत है, आप अच्छी क्वालिटी के स्टॉक्स चूज करोगे, वो चीज़ें चूज करोगे जो आपको पसंद है, क्योंकि वहाँ यहाँ पर आपकी मासूमियत है और वहाँ पर भी आप सक्सेसफुल हो जाओगे। ऐसा मैं बिल्कुल मानता हूँ इस चीज़ को। आपको जो प्रोडक्ट पसंद हो उसी का स्टॉक खरीद लीजिए, किसी भी रेट पे खरीद लीजिए, आपको कुछ ना पता हो। दस साल बाद आओगे, बहुत लोगों से अच्छा परफॉर्म किए होगे जो पैंतीस दिमाग लगा लगा कर बैठे होंगे। इसीलिए या तो एकदम भोले भाले बन जाइए या फिर अलर्टनेस के साथ तैयारी कीजिए, पढ़ाई कीजिए, समझिए चीज़ों को और आगे बढ़िए। मिलेंगे फिर से, तब तक के लिए बाय।